लेक्चर में हमने डिस्कस किया था सिटीजन चार्टर के बारे में। सिटीजन चार्टर पार्ट है अकाउंटेबिलिटी एंड कंट्रोल के लेक्चर सीरीज का। जैसे हमने अकाउंटेबिलिटी ऑफ कंट्रोल में जो पहले लेक्चर में हमने देखा था कि सरकार जो एग्जीक्यूटिव बॉडी है सरकार की, उसको बहुत सारे तरीके से कंट्रोल किया जा सकता है। जैसे हमने लेजिस्लेचर के बारे में देखा था, जुडिशरी भी कंट्रोल करती है, ब्यूरोक्रेसी को खुद एग्जीक्यूटिव ही कंट्रोल करता है, जैसे मंत्री जो होते हैं वो भी कंट्रोल करते हैं। ये सारे इंटरनल मैकेनिज्म थे। एक्सटर्नल में हमने सिटीजन चार्टर के बारे में देखा था, आज CIVIL SOCIETY के बारे में देखेंगे, नेक्स्ट हम मीडिया के बारे में देखेंगे कि कैसे कंट्रोल करते हैं। तो CIVIL SOCIETY भी अकाउंटेबिलिटी मेंटेन करता है गवर्नमेंट का, ठीक है, या एग्जीक्यूटिव का कह सकते हैं। तो सबसे पहले आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि CIVIL SOCIETY आखिर है क्या। क्या होता है कि स्टेट के बाहर कुछ सिटीजन्स होते हैं, वो आपस में इकट्ठा होते हैं और अपने शेयर्ड इंटरेस्ट के लिए काम करते हैं, उसको हम लोग CIVIL SOCIETY कहते हैं। जैसे उदाहरण से समझाता हूँ, बहुत सारे सिटीजन मिलके एक क्रिकेट क्लब बनाते हैं, ठीक है, तो वो क्या है, एक तरह का CIVIL SOCIETY है। अब जैसे किसी एक्टर के फॉलोअर मिलके कोई क्लब बनाते हैं, जैसे अक्षय कुमार फैन क्लब, ये क्या हुआ, ये भी एक तरह का CIVIL SOCIETY हुआ। कहीं के किसानों पे कोई जमींदार उस पे शासन कर रहा है, उनका शोषण कर रहा है, तो वो क्या है, मिलके कुछ संगठन बना लिया मजदूर का, वो क्या है, एक CIVIL SOCIETY है। यानी कि अगर कोई बोले कि CIVIL SOCIETY क्या है, तो सीधे शब्दों में वही बोलेंगे कि स्टेट के बाहर कुछ सिटीजन इकट्ठा होते हैं आपस में और एक ऑर्गेनाइजेशन टाइप का बनाते हैं, एक कलेक्टिव बॉडी बनाते हैं, वो अपने शेयर्ड इंटरेस्ट, अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए काम करते हैं, पर्टिकुलर उस ग्रुप के इंटरेस्ट के लिए काम करते हैं, उसे हम लोग CIVIL SOCIETY बोलते हैं। अब देखिए, CIVIL SOCIETY को थर्ड सेक्टर भी बोला जाता है, ठीक है। थर्ड सेक्टर यानी कि पहला दूसरा भी कोई सेक्टर होगा, तो फर्स्ट सेक्टर क्या है, स्टेट है, और दूसरा सेक्टर क्या है, बिजनेस है। तो स्टेट और बिजनेस को बोल सकते हैं कि स्टेट क्या है, गवर्नमेंट है, और बिजनेस क्या है, मार्केट है। तो गवर्नमेंट और मार्केट को छोड़कर जो एक अलग से एंटिटी है, ठीक है, जो तीसरा सेक्टर है, उसको हम लोग बोलते हैं CIVIL SOCIETY, ठीक है। अब इसका देखते हैं हम लोग हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की कैसे, क्या-क्या कंसेप्ट था, पहले लोग CIVIL SOCIETY को कैसे डिफाइन करते थे, फिर मॉडर्न में क्या कंसेप्ट आया। हम इसको इसलिए देख रहे हैं कि ये PublicAdministration का पार्ट है और इसमें जो भी थिंकर्स मिलेंगे वो मेनली पॉलिटिकल साइंस के होंगे, तो हम लोग ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे, हम ऊपर ऊपर ही देखेंगे कि आखिर है क्या। तो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में देखते हैं कि CIVIL SOCIETY जो है वो स्टैटिक नहीं है, यानी कि CIVIL SOCIETY का जो कंसेप्ट है वो डायनेमिक है, यानी कि ये एवर इवॉल्विंग है, ये चेंज कर रहा है। मतलब पुराने ज़माने में कुछ लोग इसके बारे में दूसरा सोचते थे, आज लोगों की सोच दूसरी है। पहले क्या होता था कि CIVIL SOCIETY जो वर्ड है उसको हम लोग इंटरचेंजेबली यूज करते थे पॉलिटिकल सोसाइटी और स्टेट के लिए, यानी कि अभी तो ये उस टाइप से लग रहा होगा, लेकिन पहले लोग पॉलिटिकल सोसाइटी या स्टेट को भी CIVIL SOCIETY बोल सकते, बोलते थे, क्योंकि जो स्टेट होता था वो मेनली दो चीज़ों से बना होता था, एक पॉलिटिकल सोसाइटी, ठीक है, जैसे बहुत सारे क्या बोल सकते हैं, बहुत सारे पार्टीज, पॉलिटिकल पार्टी हो गई, ठीक है, और CIVIL SOCIETY, इनसे मिलके स्टेट बना होता था। लेकिन पहले क्या था कि लोग स्टेट के बाहर क्या चल रहा है उससे कुछ कंसर्न नहीं होता था लोगों का। लोगों का ध्यान इस पे होता था कि स्टेट क्या काम कर रही है, उसी को एंटिटी देखा जा सकता है, स्टेट के बाहर किसी पे ध्यान नहीं आया था। बाद में कंसेप्ट आया कि बाहर में भी लोग मिलके इन्फ्लुएंस कर सकते हैं स्टेट को, तो फिर बाद में CIVIL SOCIETY का धीरे-धीरे कंसेप्ट इवॉल्व करेगा। तो अब देखते हैं जो अर्लीस्ट नोशन है, यानी कि पहले जो डिफिनीशन है CIVIL SOCIETY का, वो क्या था, वो नॉन पॉलिटिकल एंटिटी के रूप में दिया गया था। एटीन सेंचुरी में वो आया था, ठीक है। पहले इसको पॉलिटिकल एंटिटी ही समझा जाता था, लेकिन एटीन सेंचुरी में क्या हुआ कि यूरोप में एक तरह से डेमोक्रेसी के लिए मारामारी होने लगी, एक तरह से ये एक तरह से पब्लिक के पास से डिमांड आने लगा कि अब पॉपुलर कंट्रोल होना चाहिए, ठीक है, यानी कि चर्च और जो भी अथॉरिटेरियन कंट्रोल है उसको हटाना है हमें और पॉलिटिकल कंट्रोल आना है। तो इसके रूप में, ठीक है, इसी के कॉन्टेक्स्ट में CIVIL SOCIETY का भी उत्पत्ति हुआ और उसको लोग एक तरह से नॉन पॉलिटिकल एंटिटी के रूप में CIVIL SOCIETY को देखने लगे। पहले लोगों का नजरिया था क्या था कि civil society is a part of state. चलते हैं आगे, आगे देखते हैं कि कुछ, कुछ पुराने थ्योरिस्ट हैं, उनका क्या मानना है इस पे। तो सबसे पहले देखते हैं फ्रेड-, फ्रेडरिक हेगल का क्या कंसेप्ट है। ये पहले फिलोसफर हैं, इन्होंने एक कंक्रीट आइडिया दिया है CIVIL SOCIETY के बारे में, ठीक है। इनका जो अप्रोच है वो डाइकोटोमस है। डाइकोटोमस व्यू क्या है, किसी चीज को दो बराबर भाग में बांट के देखना उस चीज को। तो ये CIVIL SOCIETY को, CIVIL SOCIETY को दो तरीकों से देखते हैं। एक एंटिटी वो ये देखते हैं कि CIVIL SOCIETY और दूसरा स्टेट है, यानी स्टेट को छोड़ के जो भी है ग्रुप ऑर्गेनाइजेशन वो CIVIL SOCIETY है। अब इनका क्या मानना था स्टेट के बारे में और CIVIL SOCIETY के बारे में वो देखते हैं। ये मानते थे स्टेट होलिस्टिक है। होलिस्टिक मतलब फॉर होल, सबके लिए काम करता है। एल्ट्रूइस्ट है। एल्ट्रूइस्ट का मतलब क्या होता है, devoted for welfare of others without need of anything, ठीक है, बिना किसी लोभ या लालच के किसी के प्रति आप कुछ काम कर रहे हो वेलफेयर का, तो उसको हम लोग बोलते हैं एल्ट्रूइस्ट। यूनिवर्सल है, सभी जगह है, और बेनेवोलेंट है। बेनेवोलेंट का मतलब kind, friendly and helpful to others. तो ये स्टेट के बारे में इनका हेगल का ये मानना था। CIVIL SOCIETY के बारे में वो क्या बोल रहे थे कि ये एक तरह का ऑर्गेनाइज्ड पार्ट है सोसाइटी का, ठीक है। ये क्या है, सेक्शनल है, यानी कि किसी पर्टिकुलर सेक्शन के लिए ही काम करता है, और पार्टिकुलरिस्टिक है। पार्टिकुलरिस्टिक का मतलब क्या होता है, special devotion to particular interest, किसी खास तबके के इंटरेस्ट के लिए ये काम करता है। अब इनका जो नोशन था इसके बारे में, किसके बारे में, CIVIL SOCIETY के बारे में, वो थोड़ा डेरोगेटिव टाइप का था, यानी कि इसको मानते थे कि जो CIVIL SOCIETY है उसको निगेटिव, इनका व्यू निगेटिव था, वो बोलते थे ये डेरोगेटिव है, पेजोरेटिव है। डेरोगेटिव का मतलब क्या, अपमानजनक, ठीक है, और, और ये क्या उपहासपूर्ण है, रिडिकुलस टाइप का है। तो इनका नोशन जो था CIVIL SOCIETY के बारे में थोड़ा उस टाइप का था। मार्क्स जो थे, ठीक है, और मार्क्सिस्ट, इनका ओपिनियन क्या था कि CIVIL SOCIETY एक्सप्लॉइटेटिव है, सबवर्सिव है और ऑथोरिटेरियन है। क्या है कि मार्क्स जो थे ये लोग क्या थे, कैपिटलिज्म के अगेंस्ट है, ठीक है, तो इनको ये CIVIL SOCIETY को एक टूल समझते थे कैपिटलिज्म का, ठीक है, तो इसीलिए इनका निगेटिव ओपिनियन था। लेकिन जो नियो मार्क्सिस्ट आए मार्क्स के बाद वाले, ठीक है, उन्होंने इसको एक इंटरमीडिएटरी के रूप में देखा स्टेट और मार्केट के बीच। स्टेट क्या है, गवर्नमेंट, और मार्केट क्या है, मार्केट तो समझ ही रहे हैं आप। तो इनके बीच में एक मेडिएटर के रूप में देखा, यानी कि जो CIVIL SOCIETY क्या है, एक लिंक प्रोवाइड करता है स्टेट और मार्केट के बीच। तो इसीलिए मार्क्स मार्क्सिस्ट ओपिनियन आपको हमेशा मार्केट के संदर्भ में ही दिखेगा और स्टेट के संदर्भ में, और ये बताते हैं कि CIVIL SOCIETY एक लिंक है इन दोनों के बीच में। अब लिबरल थ्योरिस्ट जो बाद में आए उनका क्या मानना था वो देखते हैं। पहले देखते हैं कि लिबरल थ्योरिस्ट क्या है। लिबरल थ्योरिस्ट वो होते हैं जो कि सपोर्ट करते हैं फ्री मार्केट को, लिमिटेड गवर्नमेंट को, यानी कि ज़्यादा गवर्नेंस नहीं, गवर्नमेंट नहीं होना चाहिए, कैपिटलिज्म को ये बढ़ावा देते हैं, सेकुलरिज्म को। तो देखेंगे आपकी मैट्रिमोनी प्रोफाइल में भी लोग बोलते हैं कि वी आर लिबरल, ठीक है, लेकिन ओरिजिनलिटी में वो देखेंगे तो वो बोलते हैं कि नहीं सेकुलरिज्म सही नहीं है, तो वो सपोर्ट नहीं करते हैं। हालांकि ये अलग टॉपिक हो गया। तो लिबरल थ्योरिस्ट क्या थे कि वो है जो फ्री मार्केट्स को सपोर्ट करते हैं, कैपिटलिज्म को सपोर्ट करते हैं। इस ये कैसे डिफाइन करते हैं, इनका भी बाई पार्टी एक तरह से पर्सपेक्टिव था। ये बोलते हैं कि दो चीज़ें होती हैं, एक CIVIL SOCIETY और एक स्टेट, ठीक है। तो इनका भी एक तरह से सेम ये हेगल की तरह के कॉन्सेप्ट इनका भी था कि ये क्या बोलते हैं कि CIVIL SOCIETY और स्टेट दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं, लेकिन इन्होंने CIVIL SOCIETY में ही मार्केट को कंसिस्ट कर लिया, ठीक है। यानी कि CIVIL SOCIETY में मार्केट भी है, स्टेट भी है और काउंटर सिविल सर्विस सोसाइटी भी है, इनके डेफिनेशन के अनुसार, लिबरल थ्योरिस्ट के डेफिनेशन के अनुसार। काउंटर CIVIL SOCIETY क्या है, अब जैसे कोई नेक्स-, नक्सल का ग्रुप हो गया, वो भी क्या है, ये CIVIL SOCIETY है, माफिया गैंग हो गया, अंडरवर्ल्ड हो गया, ऑर्गेनाइज क्रिमिनल्स हो गया, ये क्या है, CIVIL SOCIETY के है। तो लिबरल थ्योरिस्ट ने क्या किया कि मार्केट और जो काउंटर CIVIL SOCIETY है, ठीक है, और स्टेट, इन स्टेट को छोड़कर इन तीनों को भी इंक्लूड कर लिया CIVIL SOCIETY में। किसको किसको, यानी कि मार्केट को भी, और ये जो काउंटर CIVIL SOCIETY ग्रुप थे और जो ओरिजिनल CIVIL SOCIETY ग्रुप थे, इन तीनों को ये इंक्लूड कर लिया लिबरल थ्योरिस्ट ने। मॉडर्न कॉन्सेप्ट क्या कहता है, मॉडर्न कॉन्सेप्ट, अब इसी पे आपको फोकस करना है और यही डेफिनेशन मेन रहे। मॉडर्न कॉन्सेप्ट कहता है कि सिविल CIVIL SOCIETY एक अम्ब्रेला टर्म है, इसमें बहुत सारे ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप आते हैं। इसमें क्या है कि other than market, market, state और काउंटर CIVIL SOCIETY ग्रुप्स जैसे नक्सल और क्रिमिनल ग्रुप्स वगैरह, ये सब छोड़ के और स्टेट को छोड़ के और मार्केट को छोड़ के बाकी जो ग्रुप है वो ऑर्गेनाइज्ड ग्रुप है, वो CIVIL SOCIETY है। तो इस तरह से CIVIL SOCIETY क्या इंक्लूड करता है, इसमें पॉलिटिकल पार्टी आ सकते हैं, ऑर्गेनाइजेशंस आ सकते हैं, एनजीओ आ सकते हैं, वॉलेंटरी ऑर्गेनाइजेशन आ सकते हैं, पब्लिक मीडिया आ सकता है, इंटरेस्ट ग्रुप आ सकते हैं और प्रेशर ग्रुप आ सकते हैं। ये क्या है, ये सब CIVIL SOCIETY के एक तरह से टाइप हैं और ये जो कॉन्सेप्ट क्या है, मॉडर्न कॉन्सेप्ट है।
तो अगर आपसे कोई पूछे मॉडर्न कंसेप्ट में तो आप ये ऊपर वाली चीज़ों को भूल जाइएगा, ये जो, क्योंकि CIVIL SOCIETY का मैंने पहले ही बताया था कि कंसेप्ट इवॉल्व कर रहा है, ये जनरेशन टू जनरेशन इसका कंसेप्ट चेंज हो रहा है। तो आपको कौन सा याद रखना है, यही मॉडर्न कंसेप्ट कि इसमें ये ये चीज़ें आती हैं और ये चीज़ें नहीं आती हैं। चलते हैं आगे। अब अगला है रोल ऑफ CIVIL SOCIETY. इसको शुरू करने से पहले मैं कुछ बेसिक चीज़ें बताना चाहता हूँ कि आखिर हमें ज़रूरत क्यों है CIVIL SOCIETY की। तो सबसे पहला कारण है कि जो मॉडर्न डेमोक्रेटिक स्टेट है, यानी कि आज की सरकार जो है, इसके पास बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी है, बहुत ज़्यादा सर्विलेंस है, बहुत ज़्यादा कंट्रोल है। मतलब मॉडर्न स्टेट के पास इतना पावर है जितना अभी पुराने राजा महाराजा से लेके अभी तक के जितने भी अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट हिटलर उतना पावर नहीं था जितना मॉडर्न स्टेट के पास पावर है। ठीक है, तो अगर इस पावर का सही से इस्तेमाल करे सरकार, सही से इन द सेंस कि अगर बेटर वे में इस्तेमाल करे तो ये सही रहेगा। लेकिन सरकार क्या करती है कि कहीं ना कहीं गड़बड़ हो जाता है इस पावर के इस्तेमाल में, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा पावर है। अब जब सरकार इस पावर का इस्तेमाल करती है तो हो सकता है कि लोगों पे एट्रोसिटीज़ भी होती है जो मार्जिनलाइज सेक्शन के हैं। अब इसमें क्या होता है कि जो पावरफुल लोग हैं, जैसे बिजनेस हो गया, बिजनेसमैन हो गए, जर्नलिस्ट हो गए, पॉलिटिशियन हो गए, इन पे अगर सरकार कोई एट्रोसिटीज करती है तो वो आवाज़ उठा सकते हैं क्योंकि उनके पास पैसा है, पावर है। लेकिन कोई आम आदमी, अगर कोई कमज़ोर आदमी आवाज़ उठाए, जैसे माइनॉरिटी हो गया, दलित हो गया, तो वो क्या है, वो अकेले कुछ आवाज़ नहीं निकाल सकता। तो उसके लिए क्या है कि ये CIVIL SOCIETY उसका हेल्प करती है। इस केस में CIVIL SOCIETY उसकी मदद करती है और सरकार के द्वारा लाए गए जो भी एट्रोसिटीज है उसको ख़त्म करने के लिए सरकार पे दबाव बनाती है। तो पहला हमने देखा कि CIVIL SOCIETY की जरूरत क्यों है मॉडर्न डेमोक्रेटिक स्टेट के कंसेप्ट में। ठीक है, इसको याद रखिएगा। स्टेट पावरफुल है और हो सकता है कि वो जो मार्जिनलाइज है उस पर एट्रोसिटी हो तो अमीर उससे बच सकते हैं, गरीब के पास कुछ नहीं है तो CIVIL SOCIETY उसकी हेल्प करती है ताकि वो सरकार के एट्रोसिटी से बच सके। दूसरा कारण क्या है CIVIL SOCIETY का, मार्केट आने का। अब देखते हैं कि मार्केट कैसे कारण है। तो 90 और 91 के दौर में हमारे यहाँ एलपीजी रिफॉर्म्स आया। पहले क्या था, गवर्नमेंट डिसाइड करता था कि क्या प्रोड्यूस करना है, कितना प्रोड्यूस करना है, किसके लिए प्रोड्यूस करना है, तो सब, सब चीज़ क्या था, गवर्नमेंट डिसाइड करता था। लेकिन इसलिए वो क्या है, मार्जिनलाइज सेक्शन को भी देखता था, सबको भी देखता था। लेकिन 1991 के बाद जब लिबरलाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन आ गया तो हमने सारी चीज़ें क्या है, मार्केट पे छोड़ दी। यानी कि गवर्नमेंट के साइड से कोई भी तरह का इंटर, इंटरवेंशन नहीं हो रहा है, कोई भी इंटरफेरेंस नहीं हो रहा है। तो इसके लिए क्या हो गया कि जो रिच है और भी रिचर होते गए, यानी कि रिच के पास, अब अंबानी को ही देख लीजिए, पैसा इकट्ठा होते गया और गरीब और गरीब बनते गया। इसमें क्या था कि मार्जिनलाइज सेक्शन का जो इंटरेस्ट था वो फुलफिल नहीं हो पा रहा था। अब देखते हैं कि कैसे फुलफिल नहीं हो पा रहा है। मान लीजिए एक लेबर को लीजिए, आप मार्केट में जाइए, वो लेबर क्या है, दो सौ रुपये के लिए भी काम करने को तैयार है। क्यों? क्योंकि पॉपुलेशन इतना ज़्यादा है कि अगर वो लेबर दो सौ रुपये में काम नहीं करेगा तो हो सकता है कि एक सौ अस्सी रुपये में भी कोई काम करने आ जाए, इसीलिए लेबर वो दो सौ रुपये में भी लेके काम कर सकता है। तो अनस्किल्ड लेबर की हम बात कर रहे हैं। तो ये क्या हुआ, अनस्किल्ड लेबर के पास कुछ है नहीं स्किल और इतना एबंडेंस है कि उसका एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है।
तो इसके लिए क्या है, उसको मिनिमम बिल्कुल कम वेतन मिल रहा है, इसके लिए क्या है, इसमें CIvilSociety हेल्प करता है। तो CIvilSociety ने भी आवाज़ भी उठाई है और उसके बाद सरकार को एक्ट लेके आना पड़ा है, जैसे minimum wage labour act, living wage act के इतने से कम पैसा आप किसी भी लेबर को नहीं दे सकते। तो ये क्यों हुआ है? क्योंकि CIvilSociety ने इंटर, इंटरफियर किया है। तो हमने CIvilSociety का नीड देखा दो कॉन्टेक्स्ट में। पहला क्या था, मॉडर्न डेमोक्रेटिक स्टेट पावरफुल हो गया है तो उसके एट्रोसिटीज से बचाने के लिए आम जनता को ये जरूरी है। दूसरा कि मार्केट जो है वो मार्जिनलाइज्ड सेक्शन को एक्सप्लॉइट न करे, इसके लिए CIvilSociety आगे आती है, ठीक है। यानी कि एक तरह से कैपिटलिज्म के जो दुष्प्रभाव हैं उनको काउंटर करने के लिए ये काम करता है, इसीलिए हम लोग CIvilSociety की जरूरत है। अब देखते हैं हम लोग वापस आते हैं अपने टॉपिक पे। ये जो राम कहानी है इसको थोड़ा दिमाग में रखिएगा। अब देखते हैं रोल ऑफ CIvilSociety. देखिए CIvilSociety के तीन रोल हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। एक तो हम डिस्कस करेंगे कि गुड गवर्नेंस और डेमोक्रेसी के कॉन्सेप्ट कॉन्टेक्स्ट में, दूसरा पॉलिसी फॉर्मुलेशन और पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन का, और तीसरा हम देखेंगे कि सरकार को ये कैसे सेंसिटिव बनाती है। तो तीन चीज, तीन हेडिंग में हम इसको देखेंगे रोल ऑफ CIvilSociety को। उसमें से पहला हेडिंग जो है उसमें भी बहुत सारे सब पॉइंट हैं। जैसे पहला हेडिंग हम देखेंगे कि civil society as a vehicle of good governance, यानी कि गुड गवर्नेंस को CIvilSociety कैसे प्रमोट करता है, ठीक है, उसको हम लोग देखेंगे। इसमें सबसे पहला हम देखेंगे कि CIvilSociety का रोल क्या है डेमोक्रेसी में। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि CIvilSociety में क्या रोल, रोल क्या है CIvilSociety का डेमोक्रेसी के लिए, ठीक है। तो CIvilSociety क्या है, सोसाइटी के डेवलपमेंट के लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि ये इनरिच करता है सोसाइटी को। कैसे, पॉलिटिकली भी, इकोनॉमिकली भी और कल्चरली भी। कैसे, अब कारण आता है कि कैसे। तो CIvilSociety में कौन-कौन से ग्रुप होते हैं। हो सकता है कि कोई ट्रेडर्स का ग्रुप हो जाए, एसोसिएशन हो जाए, तो वो क्या है, इकोनॉमिकली प्रॉस्पर करेगा। कोई पॉलिटिकल ग्रुप हो जाए तो वो क्या है, आरएसएस टाइप, तो वो क्या है, पॉलिटिकली उसको एनरिच करेगा सोसाइटी को। कल्चरल ग्रुप हो जाए कैसे, नॉर्थ ईस्टर्न पीपल का, तो वो क्या कल्चरली इनरिच करेगा। तो ये क्या है, ये डेवलपमेंट को सोसाइटी में ही मदद करता है, ये एनरिच करता है पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली और कल्चरली। दूसरा देखते हैं कि CIvilSociety डाइवर्सिटी लाता है। डाइवर्सिटी क्या होता है, विविधता, ठीक है। विविधता कैसे लाएगा, अब देखिए, हो सकता है कि सरकार को एक small section of society control करे, हो सकता है कैपिटलिस्ट भी कंट्रोल करे या जिसके पास पैसा है वो कंट्रोल करे, तो स्मॉल वेस्टेड इंटरेस्ट ग्रुप भी गवर्नमेंट को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए क्या करता है CIvilSociety, बीच बीच में आवाज़ उठाते रहता है कि नहीं ये जो हो रहा है गलत हो रहा है या ऐसा हो रहा है। तो वो क्या करते हैं, एक तरह से डाइवर्सिटी लाते हैं। अब जैसे इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम में आप देखेंगे तो एक लेफ्ट भी है, राइट भी है, सेंटर भी है, ठीक है। तो लेफ्ट आइडियोलॉजी, राइट आइडियोलॉजी, सब तरह के लोग मिलेंगे, तो ये क्या है, डाइवर्सिटी है। तो स्मॉल वेस्टेड इंटरेस्ट वाले लोगों को एक तरह से ये काउंटर करने का भी काम करता है CIvilSociety. अब देखिए अगला है स्टेट ऑफ स्टेट के मिसयूज को ये काउंटर करता है, यानी कि स्टेट के पास बहुत सारा पावर है, उस पावर का मिसयूज ना हो उसके लिए भी ये सहयोग करता है। कैसे करता है? क्योंकि अगर इंडिविजुअल होगा, अगर कोई इंडिविजुअल स्टेट के पावर को अकेले कंटेन नहीं कर सकता, ठीक है, लेकिन अगर इंडिविजुअल एसोसिएशन में आ जाए, एक ग्रुप में आ जाए, तो उसका पावर क्या होता है, बढ़ जाता है। तो ये क्या करता है, स्टेट के जो अथॉरिटेरियन कैरेक्टर है उसको ख़त्म करता है और डेमोक्रेटिक कैरेक्टर को बढ़ावा देता है। कैसे दे सकता है? वो हड़ताल कर सकता है, ठीक है, धरना दे सकता है अगर किसी पॉलिसी और उसके खिलाफ। तो सरकार को क्या है, ऑथोरिटेरियन से आपको शिफ्ट होना पड़ेगा डेमोक्रेटिक कैरेक्टर के पास। अगला है कि ये सप्लीमेंट करता है role of political party in political mobilisation और पॉलिटिकल एजुकेशन में। अब जब से और बेटर पार्टिसिपेशन इंश्योर करता है, जैसे इलेक्शन के टाइम में कोई एनजीओ आपको दिखेगा, ठीक है, कि वो बताती है कि किस किस कौन कौन सी पार्टी में, ठीक है, कितना क्रिमिनल रिकॉर्ड वाले आदमी है, ठीक है, किसके पास कितना पैसा है। तो ये सब क्या है, ये जो CIvilSociety है एक तरह से आपको एजुकेट भी कर रही है वोटर को, यानी कि ये बेटर पार्टिसिपेशन भी इंश्योर कर रही है, वोट देने के लिए भी प्रोत्साहित करती है। तो ये क्या है, एक तरह से CIvilSociety का ही रोल है कि वो बेटर पार्टिसिपेशन को बढ़ावा दे रही है। अच्छा, अब देखिए कि ये नेक्स्ट है कि ये इमरजेंस ऑफ न्यू लीडर में भी हेल्प करता है। अब जैसे मोदी को ही ले लीजिए तो वो आरएसएस के पार्ट है, तो आरएसएस को अगर देखेंगे तो वो भी क्या है, एक तरह का एसोसिएशन है, एक CIvilSociety है। तो इमरजेंस ऑफ न्यू लीडर में भी इसका सहयोग रहता है। आगे क्या है, ये स्टेट को स्टेबिलिटी प्रोवाइड कराता है CIvilSociety. कैसे करा सकता है, मान लीजिए कोरोना वायरस का दौर है, ठीक है, सरकार each and every section of marginalised section of society के पास पहुंच नहीं सकती, ठीक है, तो हर तरफ क्योस का माहौल है। लेकिन इसमें क्या है कि कुछ एनजीओ खाना वाना बना के, ठीक है, लोगों को दे रहे हैं, बांट रहे हैं, तो एक तरह से क्या है, स्टेट में स्टेबिलिटी लाने का भी प्रयोग काम कर रहे हैं ये। तो अगर हम लोग CIvilSociety को डेमोक्रेसी के सापेक्ष में, अगर डेमोक्रेसी के अकॉर्डेंस में देखें तो ये ये उसका रोल होता है। अब देखते हैं कि CIvilSociety इकोनॉमिक डेवलपमेंट में भी कैसे रोल अदा कर सकती है। तो इसमें इकोनॉमिक डेवलपमेंट में इसका पॉजिटिव रोल भी हो सकता है, CIvilSociety का नेगेटिव रोल भी हो सकता है। अब चाइना हम लोग देखें कि नब्बे अस्सी के दशक के बाद एक सुपर पावर के रूप में उभर के आया है, ठीक है, लेकिन इसके पीछे क्या कारण है, तो ऐसा पता चला कि वहाँ पे जो भी सिविल सोसाइटीज हैं वो इसके कारण है चाइना को एक इकोनॉमिक पावर बनाने में, ठीक है। इनिशियली चाइना क्या था, वो भी अथॉरिटेरियन था, ठीक है, कोई भी रोल नहीं था CIvilSociety का, ठीक है, बिल्कुल एक तरह से एक तरह से वहाँ पे देखिए तो कम्युनिज्म एक तरह से पूरी तरह से हावी था। लेकिन क्या हुआ, बाद में CIvilSociety को भी मौका दिया गया। अब इसमें बहुत सारे जैसे चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स हो गए, ठीक है, गिल्ड्स हो गए जो भी व्यापारियों के, तो ये सब क्या है, ये एक तरह से चाइना को इकोनॉमिक पावर बनाने में मदद की। अब इसका निगेटिव रोल भी आ सकता है, जैसे एथनिक क्लासेज आपको देखने को मिलेगा सोमालिया में, नाइजीरिया में, ठीक है, तो वो क्या है, वहाँ पे छोटे छोटे ग्रुप हैं, तो वो भी क्या है, CIvilSociety है। तो ये क्या कर रहे हैं, ये वहाँ की इकोनॉमी को और ज़्यादा से ज़्यादा पुअर बना रहे हैं, वो ज़्यादा अनस्टेबल है, तो इसके इसके चलते क्या है, वहाँ पे इकोनॉमी फल फूल नहीं रही है। तो ये CIvilSociety इसको काउंटर प्रोडक्टिव भी हो सकता है।
आगे देखते हैं कि सिविल, सिविल जो CIVIL SOCIETY है ये ट्रांसपेरेंसी भी लाता है और ओपननेस भी लाता है। कैसे ट्रांसपेरेंसी ओपननेस लाएगा? क्योंकि ये बहुत सारे इनिशिएटिव लेता है खुद से। एक एग्जांपल से समझते हैं कि भारत में आरटीआई इनिशिएटिव, ठीक है, पहले स्टार्ट किया गया था मजदूर किसान शक्ति संगठन के द्वारा, जिसको हेड करते थे अरुणा राय राजस्थान में। तो ये क्या किया है, ये आरटीआई को लाने में इसकी अहम भूमिका है। अब देखिए जैसे अपने अरविंद केजरीवाल हैं, ये भी क्या है, एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले, प्ले किए हैं। उनका एक एनजीओ था परिवर्तन करके, तो परिवर्तन एनजीओ इसको हेड करते थे अरविंद केजरीवाल। तो ये भी क्या है, आरटीआई को लाने में मदद किया है। तो अब देखिए ये आरटीआई क्या है, अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी को बढ़ावा देता है। तो इन टर्न हम बोल सकते हैं कि CIVIL SOCIETY है ये ट्रांसपेरेंसी और ओपननेस लाने में भी काम करता है या सरकार की बात करता है, ठीक है। अगला है कि CIVIL SOCIETY प्रोवाइड कराता है सस्टेनेबिलिटी ऑफ प्रोग्राम, ठीक है। कैसे? क्योंकि जनरली देखा गया है कि ब्यूरोक्रेसी में कमिटमेंट बहुत कम होता है इम्प्लीमेंटेशन के लिए। प्रोग्राम पॉलिसीज तो बन जाती हैं, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन के टाइम जो, जो लीडर होते हैं, जो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, उनका कमिटमेंट बहुत कम देखने को मिलता है। क्योंकि जो, जो बेनिफिशियरी है, जैसे जो सिटीजन्स भी हैं, उनका भी एक वैसा सोच रहता है, एक निगेटिव टाइप का सोच रहता है ब्यूरोक्रेसी के बारे में, और जो लीडर हैं वो भी मोटिवेट नहीं हो पाते। इसके बीच आता है अपना CIVIL SOCIETY, ठीक है। ये CIVIL SOCIETY का क्या काम क्या है, ये एक ऐसा एनवायरनमेंट पैदा करता है जिसमें ग्रास रूट्स लेवल के लोगों का भी पार्टिसिपेशन हो जाता है। अब जब ग्रास रूट लेवल के लोग भी सरकार के पॉलिसीज के इम्प्लीमेंट करने में पार्टिसिपेट करेंगे तो एक तरह का सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस आता है। ये sense of, sense of belongingness आता है तो इससे क्या होता है कि जो भी प्रोग्राम है उसकी सस्टेनेबिलिटी और ड्यूरेबिलिटी इम्प्लीमेंटेशन का इंक्रीज होता है। अब जो बेनिफिशियरी है वो भी एक्साइटेड होगा क्योंकि वो पार्टिसिपेट कर रहा है किसमें, इम्प्लीमेंटेशन में। तो ये जब मोटिवेट होगा तो जो ब्यूरोक्रेट्स हैं ये इनको भी एक तरह से मोटिवेशन मिलता है। ये नेक्स्ट है। अगला है CIVIL SOCIETY ट्रांसफॉर्म करता है रूल ड्रिवन ब्यूरोक्रेसी को मिशन ड्रिवन ब्यूरोक्रेसी में। रूल ड्रिवन ब्यूरोक्रेसी क्या है, वेबरियन मॉडल है, वो पूरा रूल्स एंड रेगुलेशन पे ही बेस्ड है, लेकिन इसको ये क्या करता है, मिशन ड्रिवन ब्यूरोक्रेसी बनाता है। कैसे बनाएगा, ये क्या करता है, प्रेशराइज करता है स्टेट को, ताकि आप गोल रूल ओरिएंटेड से गोल ओरिएंटेड के पास जाइए। ये डिमांड रेज करता है कि अभी क्या जरूरत है और क्या होना चाहिए, तो इस तरह से ये सरकार को क्या करता है, इन्फ्लुएंस करता है। इससे ये बेटर अकाउंटेबिलिटी और कंट्रोल भी दिखाता है, कंट्रोल करता है एक तरह से किसको, ब्यूरोक्रेसी को। तो ये क्या है, रोल ऑफ CIVIL SOCIETY किस कॉन्टेक्स्ट में, as a vehicle of good governance के कॉन्टेक्स्ट में चलते हैं आगे। यानी कि ये सब चीजें होंगी तो क्या होगा, गुड गवर्नेंस आएगा ना हमारे पास। तो वही है, अगर इकोनॉमिक डेवलपमेंट अच्छा हो, अगर लोगों का पार्टिसिपेशन हो, अगर सस्टेनेबिलिटी हो प्रोग्राम इम्प्लीमेंटेशन का, अगर ब्यूरोक्रेसी मिशन ड्राइवन हो, तो ये सब क्या है, एक तरह से आप गुड गवर्नेंस के साइड में जा रहे हैं। चलते हैं आगे। अब देखते हैं role of society and public policy.
Sorry role of CIVIL SOCIETY देख रहे हैं। अब पब्लिक पॉलिसी के संदर्भ में क्या रोल है इसका, तो इसमें सबसे पहला हम देखेंगे कि CIVIL SOCIETY और पॉलिसी इंक्लूजन। इंक्लूजन के मतलब में सबकी भागीदारी। इंक्लूजन का क्या मतलब होता है? सबकी भागीदारी। तो पॉलिसी इंक्लूजन में यानी कि सबका कहना हो, जब भी पॉलिसी फॉर्मुलेशन हो उसमें सबके विचार आए, ठीक है, तो यही होता है इंक्लूजन, यानी कि पॉलिसी में सबको इंक्लूड करना। वीक हो गया, मार्जिनलाइज हो गया, सबको आप इंक्लूड कर रहे हैं अपने पॉलिसी में, तो वो क्या है? पॉलिसी इंक्लूजन। तो जनरली ऐसा देखा गया है कि जो भी पब्लिक पॉलिसी है वो इग्नोर करती है वेनरेबल सेक्शन ऑफ सोसाइटी, यानी कि जो वीक है, ठीक है, पुअर है, मार्जिनलाइज है, वो सारे सेक्शन ऑफ सोसाइटी को सरकार की पॉलिसीज क्या है, एक तरह से उनको छोड़ के निकल जाती हैं, ठीक है, यानी उनके लिए कोई इंपॉर्टेंट काम नहीं करती हैं। अब जैसे देखिए, लेकिन ये CIVIL SOCIETY क्या हेल्प करेगा, उनको भी जब पॉलिसी बनेगी तो उनको भी हेल्प करेगा। एक एग्जाम्पल से समझते हैं। इनफॉर्मल और कैजुअल लेबर आप समझते हैं ना। देखिए लेबर दो तरह के होते हैं। एक फॉर्मल लेबर होता है जो कि फॉर्मल हायरार्की में आता है, जो भी कंपनी है उसके, उसका फिक्स्ड वेतन होता है, ठीक है, महीने में उसका फिक्स्ड वेतन होगा, इंक्रीमेंट होगा, बोनस होगा, एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा, हॉलीडे मिलेगा, ये क्या है, ये फॉर्मल है। इनफॉर्मल क्या है, एक तरह से डेली मजदूर टाइप के, ठीक है। तो इनफॉर्मल लेबर में, इनफॉर्मल लेबर का केस हम एक देखते हैं छत्तीसगढ़ के, ठीक है। तो जो छत्तीसगढ़ अनडिवाइडेड था यानी एमपी का पार्ट था, उस समय क्या था, भिलाई में भिलाई स्टील प्लांट है, वहाँ पे लोगों का जो सैलरी बोनस प्रिविलेज था, वहाँ पे जो इनफॉर्मल वर्कर थे उनका जो सैलरी और वेजेस बहुत कम था। किससे? फॉर्मल वर्कर से। यहाँ जहाँ परमानेंट एम्प्लॉय थे वहाँ से इनका वेतन बहुत ज़्यादा कम था। तो इनिशियली इन्होंने बहुत सारा ये सब किया कि कैसे भी करके हमारा वेतन वगैरह बढ़े, लेकिन नहीं बढ़ा। तो इन्होंने बाद में क्या किया, छत्तीसगढ़ माइन, माइन, माइन श्रमिक संघ करके एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया, ठीक है। ये ऑर्गेनाइजेशन बाद में बन गया छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा अंडर शंकर गुहा नियोगी, ठीक है। तो ये लीडर थे, इनके बीच में एक नया CIVIL SOCIETY मर्ज हो गया आया छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा, ठीक है। ये क्या किया कि बहुत सारा धरना दिया, प्रदर्शन किया। इससे क्या हुआ कि जो डेली वेज वर्कर थे, जो इनफॉर्मल वर्कर थे, उनका जो बेनिफिट था वो बढ़ा दिया गया, पेमेंट सैलरी वगैरह बढ़ा दिया गया। तो अभी देखिए, जब इनिशियली सरकार ने पॉलिसी बनाई होगी या वहाँ के प्लांट ने पॉलिसी बनाई होगी जो भी, उसमें क्या था, इंक्लूजन नहीं था। किसका इंक्लूजन नहीं था? इनफॉर्मल वर्कर का इंक्लूजन नहीं था। यानी कि उस पॉलिसी जो ड्राफ्ट किया गया था उनके द्वारा, उसमें इनका कोई भागीदारी नहीं थी। लेकिन बाद में इन्होंने CIVIL SOCIETY का गठन किया और ये काफी प्रेशराइज किए, धरना वगैरह दिए। तो अब क्या है, अब उनकी भी मांगी पूरी हो गई, यानी कि पॉलिसी में उनको भी इंक्लूड किया गया। तो ये क्या है, CIVIL SOCIETY पॉलिसी इंक्लूजन में भी हेल्प करता है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट देखते हैं कि इस पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन में CIVIL SOCIETY का क्या रोल है। तो ये क्या है, बहुत इसका बहुत रोल है पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन में भी। कैसे, तो एक एग्जांपल से समझते हैं। जो मुंबई में स्लम डेवलर्स है, स्लम डेवलर्स का मतलब जो झुग्गी झोपड़ी में वहाँ पे रहते हैं, जो अनाथ लोग हैं, उनके वो जो स्कूल में एडमिशन कराते हैं वो काफ़ी एडमिशन कम रहता है, यानी शिक्षा ज़्यादातर नहीं है, और ड्रॉप आउट रेट यानी स्कूल से छोड़ने का भी रेट बहुत ज़्यादा है। तो इस केस में क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसको हम लोग बोलते हैं प्रथम। प्रथम एक तरह का एनजीओ है, वो वर्क करता है ताकि जो भी मार्जिनलाइज सेक्शन के लोग हैं, जो पुअर हैं, मार्जिनलाइज्ड हैं, उनका स्कूल में एडमिशन हो और ड्रॉप आउट उनका कम हो, ठीक है। तो ये क्या है, एफर्ट तो है सरकार का कि हमें शिक्षा बढ़ानी है या हमें लिटरेसी रेट बनाना है, सारी चीज़ से सरकार की है, लेकिन ये प्रथम क्या है, एक तरह का एनजीओ है, CIvilSociety है। ये क्या है, सरकार का जो इम्प्लीमेंटेशन है उसमें मदद कर रहा है, ठीक है। यानी कि अगर मोटिवेट कर रहा है अगर पुअर्स को, मार्जिनलाइज्ड को, तो वो क्या है, सरकार के पॉलिसी के इम्प्लीमेंटेशन में एक तरह से हेल्प कर रहा है। तो ये दूसरा हुआ। अब देखते हैं civil society and policy reform, ठीक है। यानी कि कोई पॉलिसी बन गई है, उसमें कुछ रिफॉर्म लाना है, यानी कि कुछ बदलाव लाना है, उसमें भी CIvilSociety मदद करती है। कैसे करती है, तो एक एग्जांपल देखते हैं चिल्का लेक का। ये चिल्का लेक कहाँ अवेलेबल है, ये है उड़ीसा में। इसमें बहुत बढ़िया इकोसिस्टम है, एक तरह से मानिए तो काफ़ी डाइवर्सिटी है यहाँ पे, बहुत तरह के जीव जंतु पाए जाते हैं, और ये झील प्रोवाइड करता है लिवलीहुड अपने अगल बगल के लोगों का। पहले क्या हुआ था कि उड़ीसा गवर्नमेंट ने एक, एक टेंडर निकाला, उसमें क्या है कि 1400 हेक्टेयर का लैंड जो था वो टाटा फिशरी को दे दिया। क्यों दे दिया कि आप यहाँ पे श्रिम्प कल्टीवेशन कीजिए, ठीक है। तो ये क्या है, ये जो पॉलिसी है ये तो सरकार के द्वारा बनाई गई है, लेकिन अब इस पॉलिसी को वहाँ के बहुत सारे लोगों ने कोई क्वेश्चन किया, ठीक है, तो कि ये सही नहीं है एनवायरनमेंट के लिए और ये हमारी डेली रोजी रोटी भी छीन लेगा। तो इस तरह से CIvilSociety और वहाँ के लोकल लोग मिलके काफ़ी प्रोटेस्ट किए। उस प्रोटेस्ट का नाम दिया गया चिल्का बचाओ आंदोलन, ठीक है, चिल्का बचाओ आंदोलन शुरू किया गया। तो अब ये जो प्रोटेस्ट होने लगा, इससे जो है ministry of environment forest and climate change ने इसका संज्ञान लिया और environmental impact assessment carry out किया गया वहाँ पे। बाद में हाई कोर्ट ने इंटरवेंशन किया और जो, जो लीज किया था ये लैंड उसको कैंसिल कर दिया गया, यानी कि वहाँ पे अब जो पहले से जो लोकल पीपल थे उनको ही उस रिसोर्सेज पे कब्जा था और वहाँ के इकोसिस्टम भी सेव हो गई। तो इस केस में देखिए क्या हम लोग पॉलिसी रिफॉर्म में भी CIvilSociety का काफ़ी अहम योगदान है। चलते हैं आगे, अभी देखते हैं कि CIvilSociety के गवर्नमेंट को सेंसिटिव बनाने में क्या रोल है। तो एग्जाम्पल से समझते हैं क्या रोल क्या है। अब जब, जब मैं हेडिंग दिया हूँ कि गवर्नमेंट को सेंसिटिव बनाने में, तो यानी बनाता ही है, पहला यही है कि वो बनाता है। कैसे बनाता है उसका एक एग्जाम्पल से देखते हैं कि 1990 का जो दशक था उसमें दिल्ली में एयर पोल्यूशन काफ़ी ज़्यादा था, वो तो आज भी है लेकिन उस समय भी काफ़ी ज़्यादा था। तो इसमें क्या है कि एक ऑर्गेनाइजेशन है centre for science and environment, ये एक तरह का non profit public interest research organisation है। ये कहाँ है, दिल्ली में है। तो इसने क्या किया कि एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन फाइल किया कोर्ट में, ठीक है, और सरकार से जवाब मांगा कि इस पोल्यूशन को कैसे कम करेंगे, आप कुछ मॉडल लेके आइए। तो फिर दिल्ली गवर्नमेंट के पास कोई ऑप्शन नहीं बचा और वो एक डिटेल प्लान के साथ है कि पॉल्यूशन दिल्ली का कैसे ख़त्म किया जाए। तो उसके बाद ही सीएनजी बस जो आपको दिखता है दिल्ली में वो इंट्रोड्यूस किया गया, ठीक है। तो यहाँ के गवर्नमेंट को सेंसिटिव बनाने में भी CIvilSociety का रोल है। तो देख लिया CIvilSociety के क्या तीन हेड में हमने डिस्कस किया और तीनों हेड के बहुत सारे सब हेड भी थे। तो ये है रोल ऑफ CIvilSociety का, मेरे ख्याल से इसमें कुछ बचा नहीं है। अभी देखते हैं कि लिमिटेशन क्या है, सारा चीज़ देख लिया, अभी देखेंगे कि लिमिटेशन क्या है। तो देखते हैं, सबसे पहला है कॉन्सेप्चुअल लिमिटेशन। कॉन्सेप्चुअल लिमिटेशन का मतलब हमने शुरू में ही डिस्कस किया था, इसका जो कॉन्सेप्ट है वो चेंज हो रहा है हमेशा, यानी कि इवॉल्व कर रहा है, ठीक है। तो ये इसमें लोगों को अंतर नहीं पता चलता कि ये CIvilSociety है या काउंटर CIvilSociety है। जैसे नक्सल से, टेररिस्ट ग्रुप से, ठीक है, कौन सोसाइटी अलग है ये पता कर पाना थोड़ा मुश्किल रहता है। उदाहरण के तौर पर देखें गौरी लंकेश का, छोड़िए थोड़ा कंट्रोवर्शियल हो जाएगा। तो उदाहरण के तौर पर देखें कि बहुत सारे लोग हैं या बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन हैं, वो क्या है, नक्सल्स एरिया में जाते हैं, ठीक है, नक्सल्स एरिया में जाते हैं वहाँ पे फाइंड करने के लिए कि आखिर उनका प्रॉब्लम क्या है, ठीक है, और इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जा सकता है, तो उसके लिए जाते हैं। वो वहाँ पे शिक्षा के लिए, उनके मोबिलाइजेशन के लिए एक तरह से, एक तरह से ये फिलेंथ्रोपिक जॉब है, या एक तरह से उनकी क्यूरियोसिटी रहती है कि वो जाके जाने और उनकी मदद करें। अब सरकार क्या देखती है कि वो इनमें अंतर नहीं पता कर सकती। सरकार के पास हमेशा गवर्नमेंट को डर रहता है कि ये क्या है, इंडिया में नक्सलिज्म को बढ़ा, बढ़ावा दे रहे हैं, ठीक है, कुछ तरह के लोग। तो सरकार के दिमाग में भी एक मिसकंसेप्शन रहता है, वही क्या है, एक तरह से कंसेप्चुअल लिमिटेशन, खुद को CIvilSociety और काउंटर CIvilSociety में अंतर स्पष्ट कर पाना थोड़ा मुश्किल रहता है। आगे देखते हैं कि जो मॉडर्न कंसेप्ट है CIvilSociety का, ये मेनली किसके द्वारा दिया गया है, रॉबर्ट पटनम्स के द्वारा दिया गया है। अब रॉबर्ट पटनम्स जो कंसेप्ट लेके आए थे वो कंसेप्ट था सोशल कैपिटल अप्रोच। समझते हैं सोशल कैपिटल अप्रोच क्या है। सोशल कैपिटल अप्रोच के पहले हम देखेंगे कि सोशल कैपिटल क्या है, ठीक है। तो ये क्या है, बहुत सारे लोगों का एक तरह का नेटवर्क है, ठीक है, रिलेशनशिप का नेटवर्क समझ लीजिए, जो कि किसी पर्टिकुलर एरिया में रहते हैं और पर्टिकुलर सोसाइटी में रहते हैं, एरिया में रहते हैं। ये जो नेटवर्क जितना स्ट्रांग होगा लोगों में, ऐसा माना जाता है कि डेवलपमेंट उतना ही ज़्यादा आएगा। यानी ज़्यादा लोगों का नेटवर्क रहेगा तो ज़्यादा सोशल कैपिटल रहेगा, और ज़्यादा सोशल कैपिटल रहेगा तो एरिया में और ज़्यादा एडवांसमेंट आएगा। यही बेसिस है सिविल, जो भी अपना CIvilSociety है, इसी को बेसिस मान के CIvilSociety को और प्रोत्साहन दिया गया है। तो ये आइडिया क्या मानता है कि एक तरह का सिंपैथेटिक रिलेशनशिप होना चाहिए सरकार के बीच में और CIvilSociety के बीच में। लेकिन जो ये एक्सपेरिमेंट पे पहुंचे थे अपने रॉबर्ट साहब, तो ये इसका एक्सपेरिमेंटल बेसिस एक्सपेरिमेंट से पता नहीं चल पाया है, ठीक है। यानी कि जो ये स्टडी कंडक्ट किए थे वो पहले इटली में ही कंडक्ट किए थे, इसलिए अगर एक जगह का आपने कोई एक्सपेरिमेंट किया है उसको आप पूरे वर्ल्ड में अप्लाई नहीं कर सकते हो। तो इसमें ये कंसेप्चुअल लिमिटेशन है, ठीक है। पहला कंसेप्चुअल लिमिटेशन कि डिस्टिंग्विश नहीं कर पाते हैं हम CIvilSociety counter CIvilSociety के, और दूसरा कि मॉडर्न जो कंसेप्ट है इनका रॉबर्ट पटनम्स का, ये जो बेस्ड है सोशल कैपिटल का कंसेप्ट, उसका कोई इसके बैकएंड में कोई एक्सपेरिमेंटल बेसिस नहीं है, केवल एक जगह एक्सपेरिमेंट से आया है। ये पहला लिमिटेशन है।
दूसरा लिमिटेशन हम देखते हैं कि करप्शन और फ्रॉड फ्रॉड है CIVIL SOCIETY में। कैसे करप्शन और फ्रॉड है? तो 1980 से 90 के दशक में CIVIL SOCIETY को क्या माना जाने लगा कि ये जो ग्रास रूट लेवल है उसके बहुत नज़दीक है, तो इनको सरकार के द्वारा भी बहुत सारा एक तरह से प्रोत्साहन दिया गया। आप देखेंगे कि बहुत सारे एनजीओ को फंडिंग मिलने लगे, ठीक है, कि आप जाइए, आप लोगों के ज़्यादा नज़दीक हैं तो आप ब्यूरोक्रेसी में जो डिफिशियंसी है वो डिफिशियंसी आप में नहीं है, आप जाके उन लोगों को बढ़ावा देने के, उनके डेवलपमेंट के लिए काम कीजिए, ठीक है, क्योंकि ये लोगों के ज़्यादा नज़दीक हैं। अब इतना फंड मिलने लगा तो इससे क्या हुआ कि CIVIL SOCIETY में इटसेल्फ एनजीओ वगैरह में तो रैम्पेंट करप्शन होने लगा, मिसकंडक्ट होने लगा, मिस यूटिलाइजेशन ऑफ फंड आपको देखने को मिलेगा एनजीओ में, ठीक है, यानी कि फंड को ये डाइवर्ट करते थे, सही से इस्तेमाल नहीं कर सकते करते थे। तो एक तरह से क्या है इसका लिमिटेशन, करप्शन और फ्रॉड भी एक तरह का लिमिटेशन है। चलते हैं आगे, आगे देखते हैं कि civil society as a instrument of neo imperialism. Imperialism जो नियो इंपीरियलिज्म क्या है, ये क्या है कि कैपिटलिज्म की मदद से, ग्लोबलाइजेशन के मदद से एक डेवलप कंट्री डेवलपिंग कंट्री को इन्फ्लुएंस करता है, ठीक है, तो उसको एक तरह से कॉलोनाइज करता है। पहले कॉलोनाइज कैसे किया जाता था? पहले कॉलोनाइज किया जाता था पावर की मदद से, ट्रेड की मदद से, ठीक है, जैसे ब्रिटिश करके गए थे हमें कॉलोनाइज। लेकिन अब वो कॉलोनाइजेशन नहीं है, अब इसमें नियो वर्ड आ गया है। तो आशय उसका वही है इंपीरियलिज्म का, कॉलोनाइजेशन का, लेकिन उसके टूल टैक्सेस बदल गए हैं। अब ग्लोबलाइजेशन का यूज करके या कैपिटलिज्म का यूज करके, ठीक है, आदमी कॉलोनाइज कर रहा है डेवलप कंट्री डेवलपिंग को, ठीक है। इस कॉन्टेक्स्ट में प्रकाश करात हैं, ये क्या है, प्रकाश करात नेता हैं सीपीआई के, वृंदा करात इनकी पत्नी है। तो ये क्या है, ये और बहुत सारे कम्युनिस्ट लीडर ने बोला है कि धीरे-धीरे एनजीओ और जो वॉलंटियरली ऑर्गेनाइजेशन है इनका डोनेशन बढ़ रहा है बाहर से, यानी कि बहुत सारे इंटरनेशनल एजेंसी क्या है, इनको बहुत सारा पैसा दे रही है बाहर से, किस लिए? ताकि उनको इन्फॉर्मेशन चाहिए इंडिया के बारे में। अब वो क्या करते हैं, जो बाहर के ऑर्गेनाइजेशन वो अपने आइडिया को प्रमोट करते हैं, ठीक है, और वो उनके आइडिया जो वैल्यू होते हैं वो इनकंसिस्टेंट होते हैं लोकल वैल्यू से। एक उदाहरण से देखेंगे, अब जैसे कि कोई क्रिश्चियन मिशनरी है, ठीक है, तो ये भी कंट्रोवर्शियल ही होगा। तो क्या है कि कॉन्स्टिट्यूशन में हमें है आज़ादी कि कोई भी माइनॉरिटी प्रीच कर सकता है, अपना एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन भी बना सकता है, सब कुछ कर सकता है, आज़ादी है धर्म प्रचार की। लेकिन क्या है, ये इनके CIVIL SOCIETY के रूप में आपके वैल्यूज़ को, आपके आइडियल्स को हो सकता है कि ये चेंज करते हैं, और इनको फंडिंग कहाँ से मिलती है, बाहर से मिलती है। बस कंसेप्चुअल क्लैरिटी के लिए बता रहा हूँ, ये आप प्रयोग मत कीजिएगा एग्जाम में, ठीक है। दूसरा है कि नक्सल फंडिंग, बहुत सारा ऐसा मानना है सरकार का या बहुत सारे एजेंसी का कि नक्सलाइट्स को फंडिंग जो है बाहर से मिलती है। अब चूँकि डायरेक्ट कोई कंट्री जैसे चाइना वगैरह हुआ वो डायरेक्ट मदद नहीं कर सकता किसी को, तो वो क्या करते हैं, एनजीओ और CIVIL SOCIETY का सहारा लेते हैं कि हम इनको फंडिंग दे रहे हैं डेवलपमेंट कार्य के लिए, और वो फंडिंग हो सकता है कि डाइवर्ट हो रहा हो इनके लिए, तो ये भी एक कारण है।
अभी देखिए रिसेंट क्या हुआ था, एनटीसीए प्रोटेस्ट हुआ था दिल्ली में, ठीक है। तो उसमें क्या था, एमनेस्टी इंटरनेशनल ने जो सरकार जैसे कंटेंट कर रही थी, जो लाठी चार्ज वगैरह कर रही थी या जो भी कंटेन करने की कोशिश कर रही थी, जो भी प्रोटेस्ट, उसको एमनेस्टी इंटरनेशनल ने बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज किया था। ये भी एक तरह का एनजीओ ही है। तो ये क्रिटिसाइज किया था कि आपका जो हैंडलिंग है वो सही नहीं है और सरकार को क्लैरिफिकेशन देना चाहिए, ये देना चाहिए। अब ये मैं नहीं बोलता कि ये, ये जो क्रिटिसाइज, क्रिटिसाइजेशन है वो ओरिजिनल ही है। हो सकता है कि कोई कंट्री बैकएंड में इसको पैसा दे रहा हो, मदद कर रहा हो कि आप इंडिया के खिलाफ आवाज़ उठाओ। तो, तो ये सब कंट्रोवर्शियल है, ये सब आप एग्जाम में मत लिखिएगा ये, ये सारी चीज़ें। बस मैं इसलिए बता रहा हूँ कि ये जो, जो हेडिंग है, ये इंस्ट्रूमेंट ऑफ नियो इम्पीरियलिज्म, इसके लिए कैसे हो सकता है ये सारी चीज़ें। तो मैं बस उसका एक तरीका बता रहा हूँ कि ऐसा होता है और ये जो लोग हैं ये बताए हैं कि हाँ एनजीओ वगैरह को पैसा बाहर से मिलता है, ठीक है। आगे चलते हैं कि विक्टिम ऑफ इनइक्वालिटीज। अब देखिए CIVIL SOCIETY का क्या काम है कि ये एम्पावर करें वीक को, यानी marginalise, marginalise section of society को, इनको एम्पावर करना चाहिए, ठीक है। लेकिन ये क्या करते हैं, ये खुद विक्टिम बन गए हैं स्टेट और स्ट्रक्चरल इनइक्वालिटीज का। कैसे, एक एग्जांपल से समझते हैं। बीसीसीआई जो अपने यहाँ जो क्रिकेट का एजेंसी है, इसको ये क्या है, एक तरह का सोसाइटी है, सोसाइटी है और रजिस्टर्ड है अंदर तमिलनाडु सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट में। तो ये भी एक तरह का CIVIL SOCIETY है। अब इसके चेयरमैन कौन है, ये जे शाह हैं इसके चेयरमैन। ये कौन है, अमित शाह के लड़के हैं, ठीक है, ये सेक्रेटरी हैं बीसीसीआई के। तो ये क्या है, एक तरह से इनइक्वालिटीज को बढ़ावा ही दिया जा रहा है, ठीक है। इसका काम क्या था कि एम्पावर करें गरीब तक तक नीचे, नीचे वीकर सेक्शन के लोगों को, लेकिन इसमें खुद ही आपको नेपोटिज्म वगैरह देखने को मिल रहा है, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस देखने को मिल रहा है। अब इससे ज़्यादा इसको एक्सप्लेन करना खतरनाक हो सकता है। चलते हैं आगे। अगला क्या है कि अगला जब हम इसको कंक्लूड करेंगे किसी टॉपिक पर तो हम वे फॉरवर्ड बताएंगे। तो CIVIL SOCIETY क्या है, साइने क्वा नन है। साइने क्वा नन का मतलब क्या है, एकदम एक्सट्रीमली रिक्वायर्ड है, यानी कि एकदम जरूरी है for effective and better governance, यानी कि गुड गवर्नेंस चाहिए तो CIVIL SOCIETY का होना जरूरी भी है despite of all those shortcomings, जो भी लिमिटेशन है। तो गुड गवर्नेंस को कैसे अचीव किया जा सकता है, CIVIL SOCIETY के द्वारा, क्योंकि CIVIL SOCIETY का प्रेजेंस जो है वो अगर ग्रास रूट लेवल तक रहेगा तो हमें गुड गवर्नेंस मिलेगा। लेकिन इसका जो फंडिंग है it should be internal rather than external, यानी कि सरकार खुद इसको फंड करे, ये इंडिया के अंदर ही फंड इकट्ठा करे तो ये ज़्यादा अच्छा है। वे फॉरवर्ड में आप बता रहे हैं इस चीज़ को, ठीक है। और एडिकेट सिस्टम होना चाहिए ताकि ये चेक्स एंड बैलेंसेज स्थापित करें, किस पे, एनजीओ पे, उनके फंडिंग पे, उनके कामकाज पे, ठीक है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी आए उसके फंक्शनिंग में, ठीक है, ट्रांसपेरेंट होकर ये फंक्शन करें। तो ये था, हमने देख लिया CIVIL SOCIETY का। आगे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे रोल ऑफ मीडिया। अभी आपको ये लेक्चर अगर स्लो लग रहा हो तो आप इसको टू एक्स स्पीड पे देख सकते हैं। धन्यवाद।